नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल ट्यूसडे को हमें कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है और निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सिनेरियो रह सकता है। सो, सबसे पहला स्टॉक जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ वो है टेक महिंद्रा। टेक महिंद्रा पे आप देख सकते हैं कि डेली चार्ट ओपन है एंड डेली चार्ट पे जिस तरीके से आप यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो दो लाइंस आपको दिख रही हैं, ये दो लाइन थी सप्लाई जोन का काम कर रही थी, ठीक है। ये टू लाइन सप्लाई जोन का काम कर रही थी एंड हमने देख रहे थे कि मल्टीपल बार उस लाइन को ये रीटेस्ट कर रही थी। इवेंचुअली हम लोगों ने एक इस लाइन का ब्रेकआउट देखा था, बट ब्रेकआउट के बाद वो सस्टेन नहीं कर पाया, दोबारा नीचे आ गया। सेकेंड टाइम इसने कोशिश करी, दोबारा नीचे आ गया एंड थर्ड टाइम दोबारा आ रही है, ठीक है। सो ऐसा क्या है कि ऊपर जाता है और नीचे गिर जाता है, उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा यहाँ जूम करते हैं। सो या हम लोग चेक करते हैं कि आप देख सकते हैं कि इस पर्टिकुलर के ऊपर इसने जितनी भी बार ऊपर कैंडल बनाई है, एक ही ग्रीन कैंडल बनाई है, ठीक है। यहाँ पर भी एक ही ग्रीन कैंडल बनाई है और यहाँ पर भी एक ही ग्रीन कैंडल है। सो हम लोग क्या देख रहे हैं कि जब भी इस लेवल से ब्रेकआउट आता है तो हम लोग बस एक ग्रीन कैंडल देखते हैं ऊपर, उसके बाद एक सेलिंग आ जाती है, ठीक है। So now what we have to do, अभी एक बहुत बढ़िया हमें एडवांटेज मिला हुआ है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मल्टीपल रेजिस्टेंस है, ठीक है, और एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस पे खड़ा हुआ है। Right now this particular stock is trading at 866 और इसका जो रेजिस्टेंस है वो है 870 का। सो, अगर ये कल इस लेवल के ऊपर निकलना शुरू करता है तो yes we can go for a buy in Tech Mahindra. 870 के ऊपर हम लोग एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं। 870 के ऊपर देखिएगा कि अगर 5 मिनट की कैंडल क्लोज हो जाती है तो yes we can go for a buy in this particular stock, ठीक है। सो टेक महिंद्रा को अपनी वॉच लिस्ट में रखेगा। And next stock is Asian Paints. Asian Paints आप देख सकते हैं स्टॉक ऊपर गया, नीचे आया, ये इसका प्रीवियस स्विंग हाई था, ब्रेकआउट दिया, प्रीवियस स्विंग हाई से जब ब्रेकआउट दिया तो जब नीचे आया तो उस पर रीटेस्ट करा, प्रीवियस स्विंग हाई से ब्रेकआउट देने के बाद रीटेस्ट करा एंड यहाँ पर अब इसने एक रेंज फॉर्म कर लिया है, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कि एक ट्रायंगल पैटर्न के अंदर जा चुका है। अब अगर इसका हायर साइड में एक ब्रेकआउट आता है तो yes we can see an up move, but मैं ज्यादा श्योर नहीं हूंगा, इसमें मैं ज्यादा टारगेट्स के पीछे नहीं भागूंगा। हो सकता है कि ये बहुत बड़ी मूवमेंट भी दे दे, बट मैं ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रखूंगा बिकॉज आप देख सकते हैं इस रेंज के अंदर, इस पूरी रेंज के अंदर अगर आप देखेंगे तो आपको मुश्किल से 4 से 5 सिर्फ ग्री-, ग्रीन कैंडल्स दिखेगी एंड मैक्सिमम आपको रेड कैंडल्स ही दिख रही है, ठीक है। मैक्सिमम आपको रेड कैंडल्स दिख रही है एंड बहुत कम आपको ग्रीन दिख रही है। सो, मैं ज्यादा इस पर ट्रेड इनिशिएट ज्यादातर नहीं करूंगा, मैं कर सकता हूं तो बट ये लेवल जब ब्रेक हो, जो कि है 220 का, ठीक है, डबल टू डबल जीरो का अगर लेवल ब्रेक होता है तो yes I can go for a buy in this particular stock, but आप लोग भी इसके अंदर बाय इनिशिएट कर सकते हैं इसके ऊपर, ठीक है। लेवल्स आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड हो जाएंगे, आप वहां पर जाके देख सकते हैं।
Next stock is Wipro. Wipro पे बाय करने की मैं सलाह दूंगा। आप यहाँ देख सकते हैं कि एक फॉल आया, उसके बाद ये हमने अगले जो बॉटम से ट्रेंड लाइन को जोड़ते हुए एक लाइन ड्रॉ करी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सपोर्ट मिल रहा है हमें, ठीक है। एंड वहीं पर ही हम लोगों ने देखा एक head and shoulder type pattern बना है और उसका ब्रेकआउट दे चुका है, अच्छे कैंडल के साथ ब्रेकआउट दिया है। और पास्ट में अगर हम देखें तो वॉल्यूम्स भी थोड़े से इंक्रीज हुए हैं, ज्यादा नहीं हुए हैं, but yes we can go for a buy in this particular stock. पाँच से छह रुपए की मूवमेंट इसमें हमें आराम से देखने को मिल सकती है, ठीक है। सो हमारा थर्ड स्टॉक था विप्रो। लेवल्स किस लेवल पे बाय करना आप लोगों को बता दिया जाएगा। Next stock is second last stock is Tech Mahindra TCS. TCS पे आप देख सकते थे कि ये जो एक गैप अप हमें देखने को मिला था, ये गैप अप को अभी तक टीसीएस ने फिल नहीं करा। उसके बाद हम लोगों ने ऊपर साइड में मूवमेंट देखी, एक शार्प फॉल आई, शार्प फॉल के बाद इधर ये हॉल्ट करा है। जिस लेवल से इसने ब्रेकआउट के बाद जिस लेवल से मूवमेंट स्टार्ट करी थी, एग्जैक्ट उस लेवल पे हॉल्ट करा, फिर ऊपर गया एंड दोबारा नीचे आके उस लेवल पे हॉल्ट करा। सो राइट now आप देख सकते हैं कि इसने इस लेवल पे ब्रेकआउट दिया, रीटेस्ट, जैसे ये वाला रेजिस्टेंस, जैसी ये सपोर्ट ब्रेक हुआ, सपोर्ट बिकम रेजिस्टेंस, ठीक है। आप देख रहे हैं सपोर्ट बिकम रेजिस्टेंस। अब ये चैनल के अंदर काम कर रहा है, ये चैनल के अंदर काम कर रहा है और कल आज के दिन हम लोगों ने इस चैनल का ब्रेकआउट भी देख लिया। अराउंड 2720 के आसपास हम लोगों ने इस चैनल का ब्रेकआउट देख लिया है। तो yes we can go for a buy in this particular stock. Channel का ब्रेकआउट इधर भी दिया था बट ग्रीन कैंडल के साथ नहीं दिया था, एक इंडिसाइसिव कैंडल थी, बट यहाँ पर एक कंफर्मेशन मिल चुका है, तो yes we can go for a buy in this particular stock, ठीक है। Last stock is L N T housing finance. L N T housing finance पे भी अगर मैं थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ, आप यहाँ देख सकते हैं कि ये किस तरीके से ये वाला जो जोन है, इस जोन को हम लोग कहते हैं सप्लाई जोन, ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ। एंड इस सप्लाई जोन पे आप लोग क्या देख रहे हैं, यहाँ पर जैसे ही आता है इस पर्टिकुलर रेंज के अंदर स्टॉक आता है, हम लोग एक फॉल देख लेते हैं, ठीक है। पहले बहुत छोटी फॉल आई, उसके बाद एक शार्प फॉल आई एंड उसके बाद एक दोबारा शार्प फॉल आई है, ठीक है। जो फॉल्स आप देख रहे हैं कितनी तेजी इंक्रीजली इंक्रीज कर रही है, बट इसके ऊपर जाके अभी तक इसने क्लोजिंग नहीं दी है, ठीक है। इसके ऊपर जाके अभी तक क्लोजिंग नहीं दी है। इस पर्टिकुलर कैंडल ने इसके ऊपर जाके क्लोजिंग दी, उसके बाद स्टॉक नीचे आया, इस जोन के अंदर के बॉटम तक आया, मतलब रीटेस्ट करा एंड आज के दिन दोबारा इस जोन के ऊपर जाके क्लोज करा है। तो यस, अगर ये 73.70 के ऊपर जाता है तो we can go for a buy in this particular stock और 77 से 78 तक के लेवल्स भी हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। बट 73.70 के ऊपर 5 मिनट की कैंडल क्लोज हो जाए तो ही आप लोग बाय इनिशिएट करिएगा। अब आते हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी में।
सो निफ्टी के मुकाबले बैंक निफ्टी ज़्यादा वीक है, बट हम लोग बैंक निफ्टी में कोई ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे। सेल में करना चाहें तो कर सकते हैं और निफ्टी के अंदर भी सेल हम इनिशिएट कर सकते हैं और बाय भी कर सकते हैं। अब लेवल्स में बता देता हूँ आप लोगों को, आपको निफ्टी के अंदर बाय करना आप देख सकते हैं। अगर आप इधर ध्यान देखें कि निफ्टी ने अभी एक डबल टॉप टाइप सिनेरियो बना रखा है, ठीक है, एक डबल टॉप टाइप सिनेरियो बना रखा है एंड इसका ब्रेकआउट अभी तक नहीं आया है। सो, अगर ये इस पर्टिकुलर 960 के ऊपर 12,965 के ऊपर अगर ये निकल जाता है निफ्टी इंट्राडे में और हम लोग देखते हैं कि 965 के ऊपर पाँच मिनट भी सस्टेन कर जाता है, तो हम लोग यहाँ पर एक बाय पोजीशन इनिशिएट कर लेंगे। बट अगर हमें लगता है कि ये इसके ऊपर नहीं जा पाता और ये 12,900 के नीचे पाँच मिनट की कैंडल बना देता है, तो yes we can go for short in this particular position also, ठीक है। निफ्टी में बायो सेल दोनों कर सकते हो। निफ्टी अगर ये पर्टिकुलर लेवल ब्रेक करती है और इसके नीचे पाँच मिनट भी वेट कर लेती है तो yes we can go for a short. अगर इस लाइन के ऊपर पाँच मिनट वेट कर लेती है तो we can go for a buy. But bank Nifty की बात करें तो बैंक निफ्टी अभी मेरे हिसाब से बाय नहीं बन रहा है, या अपने रीटेस्ट पॉइंट पे खड़ा हुआ है ये। मैं आपको एक बार दिखाता हूँ, आप देख सकते हैं एक शार्प मूवमेंट आई, हॉल्ट करा, ये इसके लिए स्विंग हाई बन गया। हॉल्ट करने के बाद स्विंग हाई को ब्रेक करा, वहीं पर ही रीटेस्ट करा और रीटेस्ट करने के बाद जो ये वाली कैंडल देख रहे हैं ना, ग्रीन कलर की कैंडल, आज इसके ऊपर क्लोजिंग होनी इंपॉर्टेंट थी, बट इसके ऊपर क्लोजिंग आई नहीं है, तो हम लोग बैंक निफ्टी के अंदर बाय इनिशिएट नहीं करेंगे जब तक हम लोगों को इस पर्टिकुलर, मतलब कि जब तक हम लोगों को 29,250 के ऊपर क्लोजिंग नहीं मिलती है। जब तक हमें बैंक निफ्टी में 29,250 के ऊपर क्लोजिंग नहीं मिलती है, we will don't go for a buy, हम लोग बाय के लिए नहीं जाएंगे, ठीक है। बट अगर ये इस लेवल को ब्रेक कर देता है, विच लेवल, अगर ये 28,960 को ब्रेक कर देता है तो yes we can go for a short. हमें आराम से यहाँ पर 100 पॉइंट्स आराम से मिल सकते हैं और उससे भी नीचे हमें मिल सकते हैं। बट बैंक निफ्टी में हमें बाय करना है जब क्लोजिंग मिलेगी और निफ्टी के बैंक निफ्टी में सेल साइड में हम लोग पाँच मिनट की कैंडल देखकर शॉर्ट कर सकते हैं। बट बाय के लिए बैंक निफ्टी में हमें एक बार क्लोजिंग की इंपॉर्टेंट है, वो भी डेली कैंडल की, ठीक है। Hope you all understand. So इसी के साथ मैं सेशन को एंड करता हूँ, इस वीडियो को एंड करता हूँ और uh, जो भी टेलीग्राम्स पे लेवल्स होंगे आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे सुबह साढ़े आठ बजे से पहले पहले, आप वहां पर जाके चेक कर सकते हैं। सो गाइस मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले सेशन पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।